हेलो फ्रेंड्स, मैं Anjali Gothane. आज हम बनाएंगे Schezwan अंडा paratha. Ingredients देख लीजिए। हमने एक अंडा लिया है, Butter लिया है, नमक लिया है और मिर्ची पाउडर ली है, कटा प्याज लिया है, टमाटर लिया है, धनिया लिया है। थोड़ा थोड़ा हम इसमें से लेंगे। और ये आटा गूँथ के लिया है, जैसे हम रोज़ रोटी का आटा गूँथते हैं ना, उसी तरह नमक डाल के पानी डाल के गूँथ लिया है। और ये Schezwan चटनी वो ले ली है। अभी हम देते हैं, एक अंडा ले लेते हैं, थोड़ा सा नमक, मिर्ची पाउडर थोड़ी सी, कटा धनिया, कटा प्याज थोड़ा सा, कटा धनिया और कटा टमाटर थोड़ा थोड़ा ले लिया है। और इससे हम इसे मिक्स कर देते हैं इस तरह, ताकि नमक सब जगह, मिर्ची सब जगह हो जाए इस तरह। सबसे पहले एक रोटी बना लेते हैं। हमने सूखे आटे पे थोड़े डाल के इस तरह इसे दो पार्ट करेंगे हैं इसके, और इसमें थोड़ा तेल डाल देंगे। ऐसा फैला के तेल को इसके ऊपर रख देंगे और सूखे आटे में फिर से डाल के इसकी रोटी बना देंगे इस तरह से, इस तरह से। बनाना बहुत आसान है, कोई भी बना सकता है। हमने अभी डाल दिया है, इसको होने देते हैं। अभी इसे टर्न कर देते हैं और गैस कम कर देते हैं और इसमें ये डाल देते हैं इस तरह, और किसी चम्मच या फोर्क के सहारे इसे दबा देते हैं इस तरह से। अभी थोड़ा इसमें Butter डाल देते हैं।
हमारा अंदर का जो अंडा है वो अच्छे से पक जाना चाहिए, ये अच्छे से फूल जाएगा। अभी थोड़ा गैस बड़ा कर देते हैं, थोड़ा Butter डाल देते हैं, जल्दी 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 हो जाए। और इसे आराम से पलट देते हैं। इस तरह ध्यान से पलटना, थोड़ा ऐसे ऐसे दबाते जाएंगे इसे, ताकि हमारा अंदर का अंडा जो है वो पक जाना चाहिए। ये अच्छे से ऐसे फूल जाता है मस्त इस तरह। इसे और एक बार हम ध्यान से पलटी कर देंगे। देखो कितना बढ़िया सा हो गया है। अभी थोड़ा गैस कम कर देंगे हम, कट करेंगे इस तरह, इस तरह से इसे आराम से इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से इसे देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। और गैस बंद कर देंगे। अब हम Schezwan चटनी इस तरह से इसे लगा देते हैं।
और थोड़ी ऊपर से। और हम और 2-3 बना लेते हैं और फिर सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। और है हम और एक बना लिया है। इस तरह से हमने 4 बना दिए हैं।
आपको मेरी recipe कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मेरा आने वाला वीडियो आप सबसे पहले देख पाए। Thank you.